Taxonomy and ecology of yellow stem borer. Yellow stem borer एक सीरियस किस्म का पेस्ट है। ये बहुत सारे जो एग्रीकल्चरल फील्ड्स हैं उनके ऊपर अटैक करता है। अगर हम राइस फील्ड के अंदर बात करें तो राइस फील्ड के अंदर ये अटैक करके इस क्रॉप को बुरी तरीके से मुतासर करता है। अगर हम जो stem borer है, राइस stem borer, इसकी Taxonomy की बात करें तो they belong to phylum Arthropoda, class Insecta, order Lepidoptera. इनकी जो फैमिली है पायरलिडी, इनकी जो जीनस है वो सिर्पोफेगा और स्पीशीज सिर्पोफेगा इंसर्ट्यूला। ये इसकी टैक्सोनॉमिक पोजीशन है। ये राइस का एक सीरियस पेस्ट है। इसके अंदर मेल का जो कलर है वो ऑक्रियस या नेचुरल सॉइल कलर या क्ले जैसा है। उसके अलावा the spot on the wings is inconspicuous. Female के अंदर कॉन्स्पिक्यूअस है, मेल के अंदर ये इतना ज्यादा कॉन्स्पिक्यूअस नहीं है। और उसके अलावा इनके अंदर एनल टेफ्ट एब्सेंट होता है। ये हम मेल की बात कर रहे हैं। उसके बाद अगर हम फीमेल की बात करें तो फीमेल्स are pale yellow और इसके अंदर डिस्टिंक्ट स्पॉट्स मौजूद होते हैं विंग्स के ऊपर। उसके अलावा tip of the abdomen is equipped with tuft of white and brown colour hairs, यानी इनकी जो एब्डोमेन है, अगर इनके विंग्स को हम उठाएं तो इनके एब्डोमेन के ऊपर खास किस्म के हेयर्स टफ्ट लाइक स्ट्रक्चर मौजूद होता है। इनके अंदर सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म है, मेल फीमेल एक दूसरे से डिफरेंट है और इसीलिए जो है इनको भी डिफरेंट स्पीशीज कंसिडर किया जाता रहा। उसके अलावा इसके जो अडल्ट्स हैं ये काफी एक्टिव होते हैं आफ्टर डस्क, शाम के वक्त जब सूरज तुलू हो रहा होता है उसके बाद इनकी एक्टिविटी काफी ज्यादा हो जाती है। ये मेट करते हैं और फीमेल एग ले करती है। एक फीमेल 120 से 150 तक एग ले कर सकती है। उसके अलावा आमतौर पर जो फीमेल है ये पौधे के जो पत्ते हैं उसके नीचे वाली जो साइड है वहां पे एग ले करते हैं और इनके जो एग्स हैं वो क्लस्टर्स की फॉर्म के अंदर होते हैं और ये जो क्लस्टर्स की तादाद है वो 2 से 5 हो सकती है और इनके अंदर एग्स 60 से 100 तक हो सकते हैं। उसके अलावा जो एग्स हैं they are covered with yellowish brown hairs.
अगर हम इनके लाइफ साइकिल की बात करें तो इनके अंदर मेटिंग होती है। मेटिंग के बाद फीमेल एग ले करती है जो कि क्लस्टर्स की फॉर्म के अंदर होते हैं, जो हमने कहा कि दो से पांच क्लस्टर हो सकते हैं और क्लस्टर्स के अंदर जो एग्स की तादाद है वो सिक्सटी से हंड्रेड तक हो सकती है। उसके अलावा सिक्स टू सेवन डेज के बाद एग्स की हैचिंग होती है और उससे फर्स्ट इंस्टार या जो लार्वी है वो डेवलप होता है। उसके बाद तकरीबन लार्वे के अंदर सिक्स डिफरेंट इंस्टार्स हैं, सिक्स डिफरेंट स्टेजेस हैं जो कि तकरीबन सिक्सटीन से ट्वेंटी सेवन डेज के अंदर कंप्लीट होती हैं। उसके बाद ये जो लार्वी है ये नेक्स्ट स्टेज के अंदर कन्वर्ट हो जाता है जिसको प्यूपी कहते हैं। उसके बाद प्यूपेशन के बाद ये जो प्यूपी है ये नाइन टू ट्वेल्व डेज के अंदर अडल्ट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। आमतौर पर ये देखा गया है कि जो इंसेक्ट के अंदर जब मेटिंग होती है, इसका जब एग लेइंग होती है, एग लेइंग के बाद फर्स्ट इंस्टार आता है। ये जो लार्वी है इसका फर्स्ट इंस्टार के बाद ये जो प्लांट है उसका जो तना होता है उसके अंदर एक बोर बनाता है। इसी वजह से इसको स्टेम बोरर कहते हैं, क्योंकि ये स्टेम के अंदर बोर बनाता है, एक सुराख बनाता है और सुराख के जरिए ये स्टेम के अंदर चला जाता है। वहीं पे ये मुख्तलिफ अपने इंस्टार्स कंप्लीट करता है, एक इंस्टार से second instar, third instar, third, fourth और फिफ्थ और सिक्स्थ इंस्टार के अंदर कन्वर्ट होता है और उसके बाद फिर ये प्यूपे के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। अब इनको कंट्रोल करना इसलिए मुश्किल हो जाता है कि जब ये पौधे के स्टेम के अंदर चले जाते हैं तो उस वक्त अगर पौधे के ऊपर स्प्रे किया जाए तो उस स्प्रे का इनके ऊपर असर नहीं होता, क्योंकि ये तने के अंदर जा चुके होते हैं और ये पौधे को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। पौधा का जो तना है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है सूख जाता है और इसके जो सिम्टम्स हैं वाज़ेह तौर पर देखे जा सकते हैं। उसके अलावा जो इसका लार्वी है, first feed on the inside of the leaf sheath, यानी पहला जो इसका इंस्टार है ये पत्ते के ऊपर, उसकी शीथ के ऊपर फीड करता है। उसके बाद and bore into the plant stem as a result of which central shoot of the young plant dries up causing dead heart. इस तस्वीर के अंदर देखें तो यहां पे ये डेड हार्ट है, यानी इन पौधों के जो तने हैं नीचे से उनके अंदर स्टेम बोरर का अटैक है, जिसकी वजह से इनके अंदर फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस वो रुक गया, इसकी कलरेशन चेंज हो गई, ये जो है डाई होना शुरू हो गए। तो ये जो स्टेज है इसको हम डेड हार्ट कहते हैं। In older plants the whole ear head become whitish and chaffy, यानी वाइट हेड।
यानी जो ओल्ड पौधा होता है, यानी जब वो बड़ा होता है तो क्योंकि उसके अंदर स्टेम बोरर का अटैक है तो ऊपर से उसका जो सिट्रा है वो मुकम्मल तौर पर वाइट कलर के अंदर चेंज हो जाता है। ये सिम्टम है कि इस पौधे के ऊपर जो स्टेम बोरर है उसका अटैक हुआ हुआ है। उसके अलावा इसकी वजह से जो प्रोडक्शन है वो काफी हद तक कम हो जाती है। अब इसको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है? एक तो उन वीड्स को जहां पे ये मौजूद होते हैं, इनके अडल्ट्स, उनको ख़त्म किया जाए। उसके अलावा ऐसे पौधे जो इन्फेस्टेड हैं उनको फील्ड में से रिमूव किया जाए। उसके अलावा flooding the field after harvest, यानी जब हार्वेस्टिंग हो जाए तो फील्ड के अंदर पानी लगा दिया जाए ताकि वहां पे कोई एग्स, प्यूपी वगैरह मौजूद है तो उनको ख़त्म किया जा सके। उसके अलावा प्लोइंग की जाए, गहरा हल चलाया जाए। उसके अलावा जो क्रॉप रोटेशन की जाए, आमतौर पर यह रिकमेंड किया जाता है कि एक फील्ड के अंदर बार बार एक ही क्रॉप को ना लगाया जाए। अगर एक सीजन के अंदर आपने राइस लगाई है तो अगले सीजन के अंदर कोई और क्रॉप वहां पे लगाएं, यानी उसके अंदर रोटेशन होनी चाहिए। तो इस तरीके से हम स्टेम बोरर के अटैक के जो चांसेस है उसको कम कर सकते हैं और जो प्लांट्स हैं उनकी प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं।